Welcome back traders and investors, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल थिंक Finance में। चलिए शुरू करते हैं आज के इस एपिसोड को। इस एपिसोड में दोस्तों बात करने वाले हैं dcx Systems Limited के बारे में। स्मॉल कैप साइज कंपनी है, आरओई काफी बढ़िया है कंपनी का। डिस्पाइट दैट चार्ट्स पे जो है बड़े ब्रेकआउट ब्रेकडाउन्स देखने को मिले हैं, फ्री फॉल देखने को मिला है हमें स्टॉक में तीन सौ आठ रुपए के लेवल से, जो कि इसके लिस्टिंग प्राइस के आसपास था। अभी देखो सबसे पहले बिजनेस समझते हैं, उसके बाद अपॉर्चुनिटीज डिस्कस करेंगे। पहले टॉप लाइन को भी देखेंगे। एंड dcx सिस्टम के बारे में यहाँ पे बात करेंगे तो 2011 में जो है इनके ऑपरेशंस कमेंस हुए थे and preferred Indian offset partner है। एंड यहाँ पे अगर आप देखेंगे for foreign OPMs for executing aerospace and defence manufacturing projects, तो देखो कंपनी जो है केबल असेंबलीज बनाती है एंड ये एक प्रेफरेंस इन्हें मिलती है डिफेंस और फॉरेन सेक्टर्स के अंदर। तो ये एक पॉजिटिव साइन है इस कंपनी से रिलेटेड। सिस्टम इंटीग्रेशन हो गए, इसे किटिंग बोलते हैं, काइटिंग बोलते हैं, तो please do let me know in the comment section अगर मैं गलत प्रोनाउंस कर रहा हूँ तो। मेरे हिसाब से किटिंग है, केबल असेंबलीज हो गए। तो ये सारे जो हैं इनके बिजनेस मॉडल्स हैं। एंड जो इनका नीश मार्केट है वो काफ़ी बढ़िया है, क्योंकि केबल के सेगमेंट के अंदर तो आपको बड़े सारे स्टॉक्स मिल जाएंगे, बट जिन्हें सप्लाई कर रहे हैं वो एक बढ़िया जगह है, वो एक बढ़िया डिफेंस और एरोस्पेस के अगर अंदर इन्हें प्रेफरेंस मिल रही है तो वो एक बहुत बढ़िया साइन है। अभी देखो दिसंबर 2021 में इनके 417 करोड़ के सेल्स थे, वो 356 करोड़ तक डिक्लाइन हुए हैं। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन के अंदर एक छोटा सा इंक्रीज जरूर देखने को मिला है। अगर हम लोग यहाँ पे 2019 से सेल्स की बात करते हैं तो उस लेवल से सेल्स ग्रोथ बहुत ही बढ़िया है कंपनी के अंदर। यहाँ पे देखें हमको पूरा भी नहीं देखने को मिल रहा है क्वार्टरली रिजल्ट्स, तो इसलिए हम लोग ज़्यादा यहाँ पे कमेंट भी नहीं कर पा रहे हैं यहाँ पे। मगर अगर आप देखेंगे सेल्स ग्रोथ बहुत बढ़िया, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में काफ़ी बढ़िया जंप देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट 66 करोड़ तक जंप करता हुआ नजर आया dcx Systems का। बोरोइंग्स की यहाँ पे बात करते हैं, बढ़ते हुए नजर आए हैं, रिजर्व्स भी बढ़े हैं। एंड जो अभी मार्केट कैप है कंपनी का, वहाँ पे बोरोइंग्स थोड़े से नॉर्म रहते भी हैं, बट यहाँ पे आप देखेंगे लीज लाइबिलिटीज ज़्यादा है, तो यहाँ पे मोस्ट प्रॉब्ली फिक्स्ड एसेट्स के लिए एक्वायर किए जाते हैं, तो that is one thing. And इनके फील्ड में मशीनरी एंड मैन्युफैक्चरिंग के लिए भी हो सकता है, वो हमें देखना पड़ेगा। नए बोरोइंग्स यहाँ पे 366 करोड़ के हैं, जो कि हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिए। शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखते हैं। प्रमोटर्स के पास में 71% है, डीआईएस के पास में काफ़ी बढ़िया स्टेक है यहाँ पे, एंड पब्लिक के पास में 15.25% है। ये स्टॉक लिस्ट हुआ है बैक इन 11th नवंबर 2022 में, तो वो रिसेंटली लिस्ट हुआ है, मतलब अभी तो टाइम है कि उनका जो pre investor lock in period होता है उसके अंदर भी टाइम है, अगर वो होंगे तो वो हमें एनुअल रिपोर्ट देख के पता चलेगा। बाकी देखिए यहाँ पे स्टॉक ने तीन सौ पाँच रुपये का जो है अपना हाई प्राइस मतलब इसी लेवल के आसपास में इशू किया गया था स्टॉक इस लेवल पे, एंड वहाँ से फ्री फॉल देखने को मिल रहा है क्योंकि वो फेयर वैल्यूएशन नहीं था, नहीं था मोस्ट प्रॉब्ली एक प्रीमियम के ऊपर जो है हमें लगता है कमांड कर रहा था स्टॉक, एंड यहाँ से फ्री फॉल देखने को मिला है। तो देखो हम ऐसे स्टॉक्स के अंदर ऑल दो स्टॉक बढ़िया नजर आ रहा है, आप इसे अपने वॉच लिस्ट में डाल सकते हैं, बट देखो ऐसे स्टॉक्स के अंदर पोजीशन हमेशा तभी सूटेबल लगती है जब स्टॉक कहीं पे बॉटम आउट करे, मतलब किसी जोन के अंदर कंसोलिडेट करे, किसी जोन के अंदर आए। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे मान लीजिए स्टॉक इसी जोन के बीच में ट्रेड करने लग जाता है, एक छोटा सा और लो बना के, तो that will be a good region to consider. Otherwise यहाँ पे स्टॉक में क्या होता है कि अगर आप देखेंगे कॉन्टिन्यूसली जो स्टॉक है छोटा रिटेस्ट लेता है, फिर से छोटे रिटेस्ट लेता है एंड वापस उस जर्नी को कंटिन्यू करता है। तो जब तक कंसोलिडेशन जोन नहीं आएगा तब तक स्टॉक वापस रिवर्सल लेने के चांसेस जो है स्टॉक में नहीं नजर आएंगे। तो उस एक फैक्टर को आपको कंसिडर करना है हाल फिलहाल के लिए। अभी के लिए आप अपने वॉच लिस्ट में डाल सकते हैं स्टॉक को एंड हाल फिलहाल के लिए थोड़ा सा मॉनिटर करें। और तो बाकी सारी चीजें जो है स्टॉक बढ़िया है नो डाउट। अब जिन्होंने ऊपर के लेवल पे बाइंग करी हुई है स्टॉक के अंदर, देखो बॉटम आउट होगा तो मुझे लगता है आपको एक सही अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी, तो वहां आप उसका वेट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा पसंद आया तो। कोई भी डाउट है प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए शुक्रिया एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।